प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
जीवन मेरा एक छोटी नैया, इस भव सागर में तेरा। जीवन मेरा एक छोटी नैया, इस भव सागर में तेरा। हिलेगा डुलेगा डर लगेगा, प्रभु तू इसे लेके चला। हिलेगा डुलेगा डर लगेगा, प्रभु तू इसे लेके चला।
आज का संदेश प्रभु के दास नेल्सन थॉमस मुंबई से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
प्रभु परमेश्वर की स्तुति हो। शुभ संदेश के हमारे सारे श्रोताओं को मसीह यीशु के अतिश्रेष्ठ नाम में नमस्कार और जय मसीह की। थोड़ी देर के हमारे मनन के लिए आइए निकालेंगे यूहन्ना का सुसमाचार तीन अध्याय उन्नीसवां पद, John's Gospel chapter three verse nineteen. पिछले कुछ दिनों से हम इस बात को देख रहे थे कि यीशु मसीह किस प्रकार यहूदियों का गुरु और अधिकारी निकोदेमुस के साथ बात कर रहा है। यीशु ने उसको समझाया कि उन्हें नया जन्म की आवश्यकता है और यीशु मसीह ने उनको यह भी समझाया कि उन्हें नया जन्म, नया जीवन मिलने के लिए यीशु मसीह को ही क्रूस पर मृत्यु उठाना जरूरी है। उसके बाद सत्रहवां पद में प्रभु यीशु ने इस बात को समझाया कि उनका आगमन का लक्ष्य किसी को भी मनुष्यों को दंड देना या दोष लगाना नहीं, बल्कि पापियों को बचाना है। अब 18 से लेके 21वां पद में प्रभु यीशु मसीह निकोदेमुस के साथ का बातचीत को बंद करते हुए यह कह रहा है कि आज दोष लगाना मतलब क्या है, आज कौन दोष, अ, कौन दोषी पाएंगे, किसको दंड मिलेगा। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं यीशु मसीह सूली पर मनुष्य जाति के पापों के बदले प्रायश्चित का बलिदान हो गया। यीशु मसीह ने मनुष्य जाति का पाप और पाप का जो दंड है उसको निकाल दिया, हटा दिया, इसलिए आज किसी के ऊपर दंड नहीं आएगा। ऐसा सोचने वाले बहुत हैं। लेकिन उन्नीसवां पद में बराबर बताते हैं दोष आज क्या है।
मैं वो पद आपके लिए पढ़ता हूं अभी। दोष ये है कि ज्योति जगत में आ चुकी है, परंतु मनुष्यों ने ज्योति की अपेक्षा अंधकार को अधिक प्रिय जाना, क्योंकि उनके कार्य बुरे थे। देखिए, दोष यह नहीं है या दंड लगाना, दोष लगाना या दंड देना, उसके पीछे का कारण यह नहीं है कि मनुष्य पाप में जन्म हो गया, पाप में जीवन बिताया। यह तो बिल्कुल हकीकत की बात है। हर एक मनुष्य जन्म से पापी है, कर्म से पापी है, सोच विचार में पापी है। लेकिन आज के जमाने में वचन सिखाते हैं, परमेश्वर ने अपने पुत्र प्रभु यीशु मसीह को सूली पर चढ़ाकर प्रायश्चित का बलिदान कर दिया। जब यीशु मसीह ने घोषणा किया कि सब कुछ पूरा हो गया, हमारा उद्धार का कार्य पूरा हो गया, हर एक मनुष्य जाति को पाप से, पाप का दंड से बचने का उपाय, बचने का कार्य किया है। और यह भी हमें मन में रखना है, परमेश्वर ने हमेशा का नरक जो है मनुष्यों के लिए नहीं बनाया। हम वचन में पढ़ते हैं, मत्ती 25 का 41 में पढ़ते हैं, परमेश्वर ने शैतान और शैतान के दूतों के लिए बनाया हुआ हमेशा का दंड में, हमेशा का नरक में शैतान मनुष्यों को धोखा देकर कब्जा कर कर लेकर जाते हैं। परमेश्वर ने उनको वहां से बचाने का कार्य किया। वो हमेशा का दंड में, नाश में जाने की आवश्यकता नहीं है। इसलिए यीशु मसीह कहते हैं, यदि आज कोई भी हमेशा का दंड में जाएगा तो उसका कारण यह नहीं है कि वो पाप किया, यह नहीं है कि वो पाप में जन्म हो गया। बराबर कहते हैं, ज्योति जगत में आ चुकी है। ज्योति मतलब प्रभु यीशु मसीह। यीशु मसीह ही ने कहा, मैं हूं जगत की ज्योति। ज्योति सच्चाई को दर्शाते हैं, ज्योति पवित्रताई को दर्शाते हैं, ज्योति ज्ञान को दर्शाते हैं। यीशु मसीह स्वयं ज्योति है। अंधकार में रहने वाले मनुष्यों को ज्योति दिया, ज्ञान दिया, अंधकार से पवित्रताई में, सच्चाई में, ज्योति में लेकर आने वाला यीशु मसीह आया उनको बचाने के लिए, उनको बचाने के लिए दंड उठाया। तो भी क्या पढ़ते हैं, दोष ये है कि ज्योति जगत में आ चुकी है, उद्धारकर्ता आ चुका है, पाप पापियों को बचाने वाला आ चुका है, जीवन देने वाला आ चुका है, तो भी मनुष्यों ने ज्योति की अपेक्षा अंधकार को अधिक प्रिय जाना, क्योंकि उनके कार्य बुरे हैं। यीशु मसीह यहाँ एक बहुत सच्चाई की बात कहते हैं। मनुष्य अंधकार को पसंद करते हैं। मनुष्यों के अंदर पाप स्वभाव होने के कारण सच्चाई से ज्यादा वो बुराई को पसंद करते हैं, भलाई से ज्यादा बुराई पसंद करते हैं, ज्योति से ज्यादा अंधकार को पसंद करते हैं, सच्चाई पसंद नहीं करता, झूठ पसंद करते हैं। ये यीशु मसीह ने जो कहा आज भी कितना सही है। प्रभु यीशु मसीह जो जगत की ज्योति है, उनको लोग नफरत करने का कारण क्या है? आज भी लोग सुसमाचार का नफरत करने का कारण क्या है? क्योंकि उनको मालूम है यीशु मसीह के पास आएगा तो, यीशु मसीह के सुसमाचार में विश्वास करेगा तो उनको अंधकार का कामों को छोड़ना पड़ेगा, बुराई की जिंदगी, गंदगी की जिंदगी छोड़ना पड़ेगा। ज्योति में आएगा तो अपना रहस्य जीवन खुल जाएगा, उनके अंतःकरण की बातें बाहर आएगा, बुराई और गंदगी का जिंदगी बिता नहीं पाएगा। आज भी आप जानते हैं सामान्य जन अंधकार को पसंद करते हैं, अधिकांश बुराई और गंदगी अंधकार में किया जाता है। यीशु मसीह कहते हैं मनुष्य अंधकार का पसंद किया, ज्योति से ज्यादा अंधकार का पसंद किया, क्योंकि उनका कार्य बुरे हैं। प्यारों, आज मनुष्य जाति के ऊपर दंड आने का कारण यह है, जानबूझकर उद्धारकर्ते को, सुसमाचार को बेचने का मार्ग को नफरत किया। कुछ लोग खुल्लम खुल्ला नफरत करते हैं, कुछ लोग, अ, खुल्लम खुल्ला उसका विरोध करते हैं, कुछ लोग मन में उसको इनकार करते हैं, लेकिन दोनों प्रकार के लोग इनकार किया। आज संसार में सचमुच में दो ही प्रकार के झुंड हैं, जो यीशु मसीह उद्धार करते के पास आकर विश्वास किया हुआ लोग, जो यीशु मसीह उद्धारकर्ता जो जगत की ज्योति है उसके पास आने से विरोध करने वाला, दूर रहने वाले अविश्वासी, जो ज्योति पसंद करते हैं, जो अंधकार को पसंद करते हैं, जो बुराई को पसंद करते हैं, जो भलाई को पसंद करते हैं। आज आप कौन सा झुंड में हैं?
आप किस प्रकार के ग्रुप में हैं? मैं बंद करने के पहले फिर से बोलता हूं, प्रभु यीशु मसीह हर एक मनुष्य जातियों के लिए पापों से बचने का मार्ग खोला है, बचने का रास्ता खोला है। लेकिन हर एक व्यक्ति व्यक्तिगत तौर से अंगीकार करना है पापों को, कबूल करना है यीशु मसीह को अपना प्रभु और स्वामी के रूप में। नीचे के पदों में यीशु मसीह ऐसा कहकर बंद करते हैं, प्रत्येक जो बुराई करता है ज्योति से वैर रखता है, ज्योति के पास नहीं आता कि कहीं उसके कार्य प्रकट ना हो, परंतु वह जो सत्य पर चलता है ज्योति के पास आता है, जिसे यह प्रकट हो जाए कि उसके कार्य परमेश्वर की ओर से किए गए हो। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप क्या ज्योति के पास आए हैं? सच्चाई के मार्ग पर आए हैं? क्या दंड के रास्ता पर, हमेशा के नरक के रास्ता पर शैतान और उसके दूतों के साथ आप चलने को आप पसंद करते हो? प्रभु आपको सहायता करे, उद्धार पाकर ज्योति में दोष रहित और दंड से बचा हुआ एक जीवन बिताने के लिए प्रभु आपको सहायता करें। प्रभु के नाम की महिमा हो।